हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? चलिए आज बनाते हैं बहुत ही स्पेशल baingan ka bharta. अभी ठंड की मौसम चल रही है तो ये सारी सब्जियाँ बहुत ही फ्रेश मिलती है। तो अगर आप इस तरीके से baingan ka bharta बनाएंगे तो सबको बहुत ही पसंद आएगा। और इसमें हम बहुत सारी ग्रीन सब्जियों का भी यूज़ करेंगे, जैसे कि हरा प्याज, हरा लहसुन और हरा धनिया। साथ ही हम इसमें सीज़न के स्पेशल बैंगन भी यूज़ करेंगे। तो ये बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर बैंगन लिए, ये बड़ी साइज़ के बैंगन है, मार्केट में अभी इजीली अवेलेबल होते हैं। तो इस तरह से हम कट्स लगाकर इसे चेक कर लेंगे और इसके अंदर हम लहसुन की कलियाँ डालेंगे, जिससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। बैंगन को आप अच्छी तरह से वॉश कर ले और पोंछ ले, उसके बाद ही इसमें कट्स लगाएं। कट्स लगाने के साथ आप चेक भी कर ले कि इसके अंदर कोई कीड़ा तो नहीं है। अब हम सारे ही बैंगन में इस तरह से लहसुन की कलियां ऐड कर देंगे। अगर आपको इससे बड़ी साइज़ के बैंगन मिले तो आप वो भी ले सकते हैं। मेरे पास यही अवेलेबल थे तो मैं इसी से बना लूँगी। तो अब हम गैस स्टोव को ऑन कर देंगे और बैंगन के ऊपर हम बिल्कुल थोड़ा सा ही Oil लगाएंगे, जिससे इसका छिलका आसानी से निकल जाएगा। तो इस तरह से Oil लगाकर इसे गैस स्टोव पर प्लेस कर दें। आप चाहे तो इसे स्टैंड के ऊपर भी प्लेस करें, जिससे आपका कुकिंग गैस का जो बर्नर है वो ख़राब नहीं होगा। लेकिन मेरे पास स्टैंड अभी अवेलेबल नहीं है तो मैं इसी तरह से इसे रोस्ट कर लेती हूँ। इसे थोड़ी देर के लिए ही रोस्ट करें, वरना इसके अंदर जो Oil होता है वो रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाता है। और अगर आप इसे इस तरह से पलटा पलटा कर दो मिनट के लिए भी रोस्ट करेंगे तो भी ये गल जाएगा। और बाद में हमें इसे और पकाना ही है तो इसे बहुत ज़्यादा नहीं रोस्ट करें। इस तरह से आप थोड़ा सा ही रोस्ट हो जाए तो इसे ले लें। तो जब तक हमारे सारे बैंगन रोस्ट हो रहे हैं तब तक हम थोड़ा सा लहसुन है उसे हम इस तरह से कूट लेंगे। बैंगन के भरते में अगर आप लहसुन का यूज़ ज़्यादा करेंगे तो उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तेल गरम करने रखें, तेल अच्छी तरह से गरम हो जाए तो उसके अंदर हम कूटा हुआ लहसुन डालेंगे। थोड़ी सी इसमें कसूरी मेथी या फिर फ्रेश मेथी डालें और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। साथ ही हम इसमें Fresh onion यानी अभी जो सीज़न में ताज़ा प्याज मिलता है वो डालेंगे। तो इसके जो ग्रीन spring onion का जो ग्रीन वाला हिस्सा है वो आप बाद में डालेंगे, पहले जो वाइट हिस्सा है वो डाल दे, जिसको हम Onion का मेन पार्ट बोलते हैं। तो इसे डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अगर आप पत्ते पहले डाल देंगे तो उनका फ्लेवर थोड़ा सा ख़राब हो जाएगा। साथ ही जो Fresh garlic मिलता है, जिसको ताज़ा हरा लहसुन बोलते हैं, वो भी हम इसमें थोड़ा सा चॉप करके डालेंगे। अगर आपके पास Fresh onion और Fresh garlic नहीं है तो आप रेगुलर हम जो प्याज और लहसुन यूज़ करते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। बैंगन थोड़े से गर्म है पर इस स्टेज पे छिलका फटाफट निकल जाता है तो आप इस तरह से इसे हल्के हाथों से छील लें। और सभी बैंगन को छील कर हमने जो इसके अंदर Garlic डाले थे उसे थोड़ा पतला पतला चॉप कर लेंगे। ऐसा करने से Garlic का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और ये बिल्कुल ही village style है तो आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाना। बैंगन को हम अच्छी तरह से चॉप कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितने गर्म है और अच्छी तरह से गल गए हैं। तब तक हम देखते हैं हमारा लहसुन और प्याज है वो भी अच्छी तरह से कुक हो चुका है। तो इसके अंदर हम दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है। साथ ही आधा चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। मसालों को एक बार सौते करके अच्छी तरह से कुक कर लें और अब हमने जो बैंगन को चॉप करके रखा है वो डालेंगे। फ्रेंड्स, ये baingan bharta बहुत ही डिलीशियस बनेगा तो आप एक बार इस तरह से ज़रूर बनाना। जिसको नहीं पसंद आता है वो भी ये प्लेट भर भर के खाएँगे। और जब भी बनाइए तो थोड़ा ज़्यादा बनाना, क्योंकि ये हर बार कम ही पड़ेगा, इतना टेस्टी लगता है। तो अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। बैंगन के भरते में आपको कोई भी एक्स्ट्रा स्पाइसेस की रिक्वायरमेंट नहीं होती, ये अपने आप में ही बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसके अंदर आप कोई भी एक्स्ट्रा गरम मसाला ऐड ना करें, ये अपने आप में ही बहुत टेस्टी लगेगा। इसका जो स्मोकी फ्लेवर आता है वो सबको बहुत ही पसंद आएगा। तो इसके अंदर मैं चार टमाटर चॉप करके ऐड करती हूँ। मैं इसमें टमाटर बैंगन के बाद ही ऐड करती हूँ, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना। यहाँ पे मैंने चार बैंगन लिए तो मैंने चार टमाटर डाले। अब जो हमने ताज़ा लहसुन और ताज़ा प्याज यूज़ की है उसके जो पत्ते हैं वो डालेंगे। दोनों के ही पत्ते मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे ढककर पाँच मिनट तक पकने देंगे। फ्रेंड्स, ये baingan bharta बिल्कुल ही village style है, क्योंकि मेरी मम्मी ज़्यादातर ये चूल्हे पर बनाकर हमको खिलाया करती थी, पर अभी तो चूल्हा अवेलेबल नहीं होता है। तो इस तरह से अगर आप इसे कुकिंग स्टोव पे भी बनाएँगे तो भी ये इतना ही टेस्टी बनेगा। भरता अच्छी तरह से बन के तैयार है तो इसके ऊपर एक चम्मच Desi Ghee डालें। अगर आपको पता हो तो गाँव में सब लोग सब्जियों के ऊपर देसी घी डालकर खाते हैं, इससे वो बहुत ही टेस्टी लगती है। सब्जी को हम सर्व कर लेंगे और इसे हम बाजरे की रोटी के साथ सर्व करेंगे, क्योंकि इसके साथ ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप चाहे तो इसे नॉर्मल गेहूँ की रोटी के साथ भी सर्व करें। साथ में ही Onion और Lemon आप ज़रूर सर्व करें। प्याज और नींबू के बिना तो baingan bharta अधूरा ही है, तो आप इसे इस तरह से सर्व करें, सबको बहुत ही पसंद आएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। और आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती है, मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।
चलिए इसे टेस्ट करते हैं। तो इसे हम आज बाजरे की रोटी के साथ सर्व कर रहे हैं। तो साथ ही हम थोड़ा सा Onion भी लेंगे और इसके ऊपर हम दो तीन ड्रॉप्स Lemon के डालेंगे। अब इसे टेस्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही डिलीशियस लगता है। अगर एक बार आपने इस तरीके से baingan bharta बना लिया तो मुझे पता है आप दूसरा कोई भी तरीका ट्राई नहीं करेंगे, तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। Thank you for watching.